अच्छे बाई हैं उनकी एक महफिल के अंदर मैं इन्वाइट था उदर आप कहलो कि जैसे पाकिस्तान के अंदर है कि जो हमारी जो मेजर तीन पॉलिटिकल पार्टी हैं वो तीनों के मेरे दोस्त वहां मौझूद थे और तीनों जो थे वो हर पॉलिटिकल पार्टी के अपन कंपेर भी करना शुरू होगे किसी एक ने किया तो फिर बाकी ने भी करना शुरू कर दिया जिना साब के साथ मुहम्मद अली जिना साब के साथ अपने करंट लीडर्स को कंपेर करना शुरू होगे थे कि जैसे इन्हों ने कोई मुलक बनाया है या कोई इस तरीके से वो जो तरीके पाकिस्तान की और तरीके अजादी की जो पूरी मूवमेंट है वो इन्होंने की है खेर आपको बता है कि सारी आज का कोई किसी पुलिटिकल पार्टी थे कोई तालुक नहीं है मैं परस्नली अपना वोट देता था और शायद दुबारा लेक्शन होंगे तो दुबारा भी दूंगा बटाइव वेरी डिसपॉंटेड इस ताइम तो अब पता नहीं क्या अगे अगर लगेगा कि किसको वोट देना हैं बट अगें डाट इस माइं परस्नल उपिनियन एन् कारी ऐस ऐस सच नहीं होती कि सिरफ यूट्यूब के ओपर बैट के और टिक के ओपर बैट के और नारे मारना और ये चीजयें करना और बक्रीओं कीसी किसी इसिव की किसी किसम की knowledge आप उस तरीके से अपनी personality को groom करने के लिए अपने mind को mature करने के लिए आप ना लें तो ये को बहुत बड़ा कारणा मानी है तो मैं आप से सबसे पहले request करूंगा कि ख़दा के वास्ते कोई चीज पढ़ लिया करें अगर आपको लगता है कि कोई history कोई सही तरीके से डिफाइन नहीं हुई तो आप किसी neutral observer का पढ़ लें लेकिन कोशिश करें कुछ पढ़ लिया करें क्योंकि मुझे यह सवाल यह जीव लगता है यह topic यह जीव लगता है कि हम इस चीज का तो थोड़ा सा उसमें गुसा आ जाता है कि साफ जाहर है प्रॉपर जगों से आप पढ़ें हैं प्रॉपर तरीके से आपने जो है अभी मैं आपसे American history या British history या फलाँ के बारे में पूछूंगे यह पूछू कि नियॉयॉक के अंदर streets कितनी हैं तो तो ऐसे आप फर फर जवाब देंगे तो इसलिए थोड़ा सा मैं गुसा कर जाता हूं लेकिन आप नरास नहूं इस चीज के ओपर Now coming towards the topic और जल्दी से मैं आपसे यह बात करूंगा क्यूंकि ज़रा गुसा मुझे इस माम लेकि ओपर ज़रदा चड़ जाता है एकसर तो इसके अंदर सबसे पहले तो यह है कि आप यह देखें कि मुहमद अली जिना साब जब जो maximum efforts हो सकती हैं वो put करना शुरू कर जिते हैं यह 1929 के करीब का टाइम है कि जब नहरू रिपोर्ट 28 में या 29 में जब वो आती है नहरू रिपोर्ट तो उसके अंदर जो मोती गाल है यह मैंने आपको पहले भी explain किया हुआ किसी और सीरीज में लेकिन मैं थोड़ा सा आप को इस से connect कर देता हूं कि मोती लाल नहरू जो Congress के सदर होते हैं और जबाहर लाल नहरू के वालत साहब हैं यह और बेटा और गांदी और चंद और अबुलकलाम अजाद और डिफेंट लोग यह मिल के एक नहरू रिपोर्ट के नाम से एक रिपोर्ट शाया करते हैं और शा होने हैं या उसके बाद जो ब्रिटिश राज जो है वो एक लोकल पार्लिमेंट इनकी बनाना चाहता है और डुमिनियन के उस प्रॉसस के अंदर तो उसके बारे में डिबेट होती है और जिसके अंदर काईजा अदम को यह रेलाइज होता है कि यह तो हिंदू जो हैं इनक अब मुसल्मानों से कोई लेना देना नहीं है और यह ना हमें पॉर्पर सीट्स दे रहे हैं ना हमें पॉर्पर मिनिस्टरी दे रहे हैं और जिस फरमूले के ऊपर हमें दे रहे हैं वो और oc abad करें कहा है तो काईद आदम सहाब जो हैं वह इन चीजों पर इतराज उठाते हैं और बलके reject इनको स्वेली reject करते हैं और कहते हैं कि ये कोई formula नहीं है जो आपने पेश की और उसके बाद वो आपने ये पड़ा होगा हमारी इस्ट्रीम में या सूरा होगा कि 14 निकाथ पेश की जाते हैं और 14 निकाथ काईद आदम पेश करते हैं उनमें 14 points is actually the reply to नहरू रिपोर्ट नहरू इसके उपर बड़ा सी खुपा होता है कहते हैं कि यह यह क्या चक्र है उस वक्त तक देखें Muslim League के उस तरीके से form होना strength पकड़ना वो तो होता नहीं है Congress के अंदर वो सारे होते हैं तो वो पहली दफ़ा हम Brexit रेते हैं उस टाइम के होते हैं तो यह दर्मेंञें में किस ने क्या कर दी हैं तो वो बाकी मुसल्मानों को मिला के बंगाली मुसलमान भी इसके नदर जो बंगाल State के अंदर के जो होते हैं तो वो काफ़ीद्वार 스टिंस जो है इस चीजज की Show कर मूぁ वो कहते हैं कि जी यह सई हूजी है चौणा निकाल मूसल्मान मैं मूसल्मा लीडर्स की बाप लह रहु हो कि वो इसके अंदर वो कहते हैंड है छिए क्लाव कर रादो लगेंगे मौन्स घज वापर मुसलमा इस तरीके से नहीं नहिका जादा लॉबी होती है जो युनाइटिड प्रोविंस होता है बंगाल की इलगा लॉबी होती है काइद आदम उस तरीके से रखेगनाईज उस वक्त तक नहीं होते के उनकी फांडेशन के अंदर उनके नीचे सारे लोग अकठे हो जाएं तो ये काइद आदम को मतलब मुसल्मानों के थरू काफी ज्यादा डिसपॉंटमेंट होती है यह इन्हों ने क्यों ये नेरू रिपोर्ट के ओपर अगरी कर लिया है काइद आदम इसके अंदर इंडि मैं क्या इसके ळिरफ करूँ नहीं कोई मानता तो आप इन्होंने इसके जो भी करना है के जाते हैं अलामा इकबाल सहब जो है आपको पता है कि अगर आप ने मैं कहता हूं के एक पॉईंथ भी अगर गोर से पढ़िया और उसको समझा है एक पॉईंथ मैं एक वर्स कह लो एक point बहुत लंबी बार तो आप इस चीज़ को आपको समझना और understand करने में ज्यादा देर नहीं लगेगी कि अलामा इक्बाल साथ was a saint अलामा इक्बाल साथ एक दर्वेश इंसान थे उनका जो विजन बता चुका हूँ पिछली सीरीज वगयरा में किस तरह सीक्वेंस में बांगे दिरा मार्शिंग बैल बाले जिब्राईल हजदर जिब्राईल के पर यानि परवाज उसके बाद जर्वे कलीम का कल भी मैंने आपको बताया है कि असा मार के नील को दो राद द्रिया कोल देना रास्ता निकाल देना दौरे आदर से जंग जंग का एलान उसके बाद अर्मगाने हिजाज एंड अप दे टाइम्स की जो हमारी वो तो लामा इक बाद साब को अंडर्स्टैंड करना ये तो आप बड़े इच्छे तरीके से कर सकते हैं कि वो एक दर्वेश आदमी थे उनकी वीज़ा नहीं कुछ और थी उस तरह का मुसल्मान मैंने लास्ट टू हंडर्ड सदी के अंदर नहीं देखा अब यह कह लें कि वो एक मुझदित थे इस सदी के जिस तरीके से उनने इसलाम को करते हैं को किएते हैं हँँ आप वापस आएं हमें लीड करना है आपकी झरूरत है युवार किर लीड और लामा इकबाल रबिजन बिलकुर सहीधा के उन्हों कायद्वां का आदम को करते हैं लेकिन एक ऐसा इंसिडेंट होता है जिसके ओपर काइद आदम वापत आते हैं 1933-34 के अंदर वो इंसिडेंट क्या होता है जो बाद में उन्होंने मुलाना शबीर उस्मानी ने बाद में ये चीज़ बताई कि ये मुझे काइद आदम ने फरमाया था और बताया था ये वाक्या लेकिन ये ओन्होंने मुझे ये बौला था कि आप ने मेरी जिन्दगी के अंदर इसको आपने किसी को नहीं बता रहा है तो आप क्योंकर वह वफात सी खुशबू आई बड़ी ही खुशूरत किसम की खुशबू आई और मुझे समझ नहीं आई कि ये खुशबू किस चीज़ की है तो मैं उसमें वॉक करते तक गया मैं जाके सो गया जब मैं सो गया तो मुझे हजूर की जियारत हुई खुशबू में और मुझे नहीं बता था कि ये खुशूर सल्यल्हू आई तो मैंने से पूछा लेकिन मुझे ये जरूर लग रहा था कि कोई स्पिर्चुल परस्नालिटी है तो मैंने से पूछा तो उनने मुझे बताया कि मैं मैं प्रॉफिट मुहम्मद सल्लाओ वाले वसल्लम हो और ही और मी वर्ड देके ही और मी तो गो बाक टो इंडिया और मुसल्मानों को लीड करो क्योंकि तुमने पाकिस्तान बनाना है तो कहते हैं कि मैंने फौरी अपने समान पैक किया और रस्ट इस हिस्ट्री अगर आपने मैं से समरी सुनी है कि 34 के बाद क्या हुआ 37 के एलेक्शन होते हैं 46 के 40 में करारजादे पाकिस्तान आती है पाकिस्तान का नाम डिरेक्टली कायद यादम लेते हैं क्योंकि उन्होंने ड्रीम में यह चीज देख लिए खौब में यह चीज जारत कर लिए तो वह कहते हैं उसके बाद पाकिस्तान का नाम चालिस में आता है 46 में एलेक्शन होते हैं 47 में ब्रिटिश जो क्लोनियल पावर है इसके उन्होंने पाकिस्तान बनाना है इसके बगहर गुजार